भारत अपनी संस्कृती और प्राकृतिक सौंदर के लिए हमेशा से ही दुनिया भर के ट्यूरिस्ट का आकंशन केंद्र रहा है जहां गोवा जैसा राज्य इसकी समुद्रिय तटिय सुंदर्ता के लिए जाना जाता है वहीं केरल और कश्मीरी प्राकृतिक सुंदर्ता के लिए इसके अलावा कन्या कुमारी तो एक अलग ही अध्यात्मिक आकर्शन रहा है राजिस्थान भारत की एतिहासिक धरोहर से परिपूरे राज है तो वहीं ताजमहल भारत की एक पहचान बन चुका है तो आज हम आपको इस वीडियो में भारत के कुछ ऐसे परिटन केंद्र दिखाएंगी जिन्हें भारत में घूमना कोई नहीं छोड़ना चाहता आगरा एतिहासिक इमारत ताजमहल के काराण आगरा हमेशा से ही परिटकों के आकर्शन का प्रमुक केंद्र है आगरा में ताजमहल के लावा आगरा किला, फतेहपुर सीकरी, अकबर का मगबरा, रामभाग और सिकंद्र का किला जैसे कई खुबसूरत नजारे हैं कश्मीर अपनी जीवन्त सुन्दर्ता के लिए कश्मीर दुनिया भर में प्रसिद है कश्मीर के दर्शनिय स्थलों में से श्रीनगर, गुलमर्ग, डलजील, नागिनजील, परीमहल और पहल गाउं है गोआ गोआ भारत का सबसी छोटा राज है जो की समुदरी बीच के लिए जाना जाता है यहां का सीफूर्ड, जल में खेले जाने वाले खेल यानि की वाटर स्पोर्ट्स इसे एक आनंद के स्थान के रूप में पहचान देते हैं यहां इस्थित अलोना का किला, गोआ म्यूजियम, चापोरा का किला, अनिपरटन, आकशन है कन्या कुमारी कन्या कुमारी को केप कोमोरिन के नाम से भी जाना जाता है यहां पर हिंद महासागर, अरब सागर और बंगाल की खाड़ी के जल का मिलन होता है यहां से दिखने वाला संसेट बहुत जादा खुबसूरत दिखाई देता है जैपुर और उदैपुर राजिस्थान में स्थित जैपुर और उदैपुर अपनी कलात्मक और वास्तू सुन्दरता के लिए जाने जाते हैं उदैपुर में स्थित लेक पैलेस दुनिया के सबसे सुन्दर स्थानों में से एक है वही जैपूर में हवा महल भी है जो वास्तुकला का उत्प्रस्ट उधारण माना जाता है केरल भारत के सरवाधिक संपन और सिख्षित राजियों में से केरल मंत्र मुग्द कर देने वाली सुन्दर्ता के लिए भी जाना जाता है यहां फैली हरी भरी सुन्दर्ता और नदियों में बोटिंग का अपना अलग ही आनन्द है दिल्ली भारत का आर्थिक केंद्र होनी के साथ ही देश की राजधानी भी है यहां पर इस्थित इंडिया गेट, राश्पती भवन, जामा मस्जिद और कुतुब मिनार को देखने के लिए लोग पूरे सगल आना पसंद करते हैं डार्जिलिंग डार्जिलिंग को पहडों की राजधानी कहा जाता है, जो की समुद्र तल से 2134 मीटर उपर इस्थित है यहां पर इस्थित चाय के बागानों के लिए ये दुनिया भर में जाने जाते हैं मैसूर मैसूर करनाटक की संस्कृतिक राजधानी है जो अपने महलों के लिए जाना जाता है यहां पर इस्थित मैसूर का महल दुनिया भर में इतना फेमस है, इस महल को अंबाविला के नाम से भी जाना जाता है अजन्ता एलोरा महराश्र के और अंगाबाद जिले में स्थित चटानों को काट कर बनाई गई ये मूर्तियां बहुत धार्मिक कला का अदबुत उधारण है यहां पर पत्थरों की गुफाओं में बने मंदिर परिटकों को अपनी खुपसूरती से आश्चरी चकित कर देते हैं तो ये थी भारत की वो 10 ऐसी जगा जिने भारत में जरूर घूमना चाहिए